नमस्कार, मैं SHAMBHU KUMar SINGH और आप देख रहे हैं NATIONAL DASTAK। कुछ खबरें मैं चाहता हूं कि आपको बताऊं। राम MANDIR बनने वाला है, ट्रस्टी का सबका नाम कई बार बता दिए हैं, लेकिन ये सुनिए, वीडियो देखिए आप। टू विंडो में मैं चाहूँगा कि वीडियो लगाया जाए और कितना ज़रूरी है राम MANDIR ये भी समझ में आएगा। और ये कहीं MANDIR का एक बहुत दिनों से ये वायरल वीडियो चल रहा है और देखिए किस तरह से जो इस देश के जो, अ, MANDIR के जो पुजारी हैं वो आपकी रक्षा के लिए लड़ रहे हैं, भगवान से वो प्रार्थना कर रहे हैं, रक्षा के लिए लड़ रहे हैं। और दान पेटी को लेकर किस तरह से ये पूरा विवाद है।
ಹೈಕೋರ್ಟ್ನಲ್ಲಿ ಆಗಲ್ಲ. ಯಾರು ಬಿಡಲ್ಲ ಅಂತ ಇಲ್ಲೇ ಸುತ್ತಾಕ್ಬಿಡ್ತೀವಿ ನಾವು. ಇಲ್ಲೇ ಸುತ್ತಾಕ್ಬಿಡ್ತೀವಿ ನಾವು. ಇಲ್ಲ, ನಾವ್ ಇಲ್ಲೇ ಸುತ್ತಾಕ್ಬಿಡ್ತೀವಿ. ಅರ್ಜಿ ಆತ್ಮಹತ್ಯೆ ಮಾಡ್ಕೊತೀವಿ. ನಾವ್ ಇಡ್ಸಲ್ಲ. ನಾವ್ ಬಿಡಲ್ಲ.
पेरियार ने कहा था धर्म नहीं ये धंधा है। तो ये वीडियो आपने देखा। दूसरी बड़ी खबर है कि सरकारी सूत्रों से जानकारी आ रही है, उसे लगता है कि कोर्ट की मंजूरी के बाद भी सरकार medical college all India quota OBC आरक्षण इस साल नहीं देगी। अगर सब मोदी सरकार ओबीसी आरक्षण नहीं देती है तो देश की बावन फीसदी वाला ओबीसी समाज क्या करेगा? MANDIR का घंटा बजाएगा, अपना संवैधानिक हक छीन लेगा। सोचिए, मद्रास हाई कोर्ट ने आदेश दिया है कि ओबीसी को नीट में जो मेडिकल की पढ़ाई है उसमें आरक्षण दिया जाए सत्ताईस परसेंट। अब देखते हैं कि बीजेपी ओबीसी प्रधानमंत्री लागू करते हैं। एक, एक थाना प्रभारी की तस्वीरें हैं और किस तरह से वो एक शेड्यूल कास्ट की बच्ची को गाली दे रहे हैं, आप समझिए। सुन रहे हैं कि हेमंत सोरेन को ट्वीट करने के बाद, हेमंत सोरेन को अविनाश दास ने ट्वीट किया था, उसके बाद जो हैं वो, आ, सस्पेंड कर दिए गए हैं। तो इस देश के हर थाने में इस तरह के जातिवादी लोग बैठे हुए हैं। और एक कांग्रेस के विनीत पुनिया ने ट्वीट किया, मोदी जी प्रधानमंत्री नहीं होते तो राफेल तो आता, थोड़ा जल्दी आता, काफ़ी सस्ता आता, ट्रांस, ट्रांस, ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी के साथ भारत आता, अंबानी को मुनाफा नहीं होता। तो ये दोनों का खेल चलता रहता है, कांग्रेस बीजेपी का खेल चलता रहता है और ये दोनों राजनीति करते रहते हैं। और एक KHATARNAAK खबर है गोरखपुर से। गोरखपुर में एक बच्चे का पाँचवीं क्लास के छात्र बलराम की हत्या कर दी गई है। उनका गृह राज्य है, गृह शहर है YOGI आदित्यनाथ जी का। हद तो तब हो गई जब डीजे के विरोध करने, डीजे बज रहा था, पुलिस वाले ने डीजे बजने का विरोध किया तो थाने में घुसकर लोगों ने पुलिस वालों की पिटाई कर दी, पुलिस वाले भाग के जान बचाए।
और मान्यवर कांशीराम साहब कहते थे, कुर्सी पर बैठने वाले नहीं बन सकते हो तो कुर्सी को हिलाने के लिए भी बन गए तो भी तुम्हारी बात मान ली जाएगी। तो ये ये तस, ये वीडियो देखिए, UP में डीजे बजाने का पुलिस ने विरोध किया था, उसके बाद पुलिस चौकी पर हमला कर तोड़फोड़, सिपाहियों ने छुप कर जान बचाई। ये गोरखपुर की तस्वीरें हैं।
उसे सब तोड़ दिए सब। पूरा नुकसान कर देना सर। ऊपरा तक मारे हैं का सर?
और एक पूर्व ओबीसी सांसद हैं, आजमगढ़ के पूर्व सांसद रमाकांत यादव, उन्होंने अपने नाम के आगे शूद्र जोड़ लिया है। तो ये वैचारिक बदलाव जब तक नहीं आएगा तब तक आप सामाजिक बदलाव की बात नहीं कर सकती है। जब तक ये वैचारिक बदलाव नहीं आएगा तब तक सामाजिक बदलाव की बात नहीं कर सकती हैं। ये योगिता भयाना है जिन्होंने लगाया कि जब मास्क लगाने पर जुर्माना हो सकता है एक लाख का, तो वेंटिलेटर मिलने पर जुर्माना क्यों ना हो। नितिन राउत जी ने एक सवाल उठाया, जो मंत्री हैं, उत्तर प्रदेश दलित उत्पीड़न की राजनीति राजधानी बन गई है। और डॉक्टर सोनू ने कहा है, जिन बहुजन जिन पत्रकारों को सपोर्ट करता है, जैसे अजीत अंजुम, पीपी वाजपेयी, अभिसार शर्मा, रवीश कुमार, ओबीसी के मुद्दे पर इसमें से किसी ने ट्वीट किया? यहाँ तक कि एक वीडियो भी नहीं चलाया था किस बात की आप इनके दीवाने हुए हैं। यदि मैं सही हूँ तो रिट्वीट कीजिए। तो आप लोग ज़्यादा समझदार हैं। अखिलेश ने गोरखपुर मामले को लेकर निंदा की है और ओबीसी महेंद्र लोधी ने एक बात कही है, और ये आज की बड़ी खबर थी। छठवीं में पढ़ता है, रवि रविवार दोपहर घर से खेल खेल कर रहा था, बाहर गया था। जिस तरह से उनको YOGI जी के गोरखपुर में चौदह साल के एक और बच्चे का अपहरण हुआ। और एक और देखिए, देश के चौथे स्तंभ कहलाते हैं राजस्थान की वीडियो बताया जा रहा है, किस तरह से एक पत्रकार को सरेआम मारा जा रहा है, कितना भयानक है।
उतार हो गए हमारे साथ अधिकारी खुद हम उनसे ही बात कर ले सर। क्या उतार हो गए हमारे साथ अधिकारी खुद हम उनसे ही बात कर ले सर। क्या उतार हो गए हमारे साथ अधिकारी खुद हम उनसे ही बात कर ले सर। क्या?
तो ये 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 बात तो यहाँ साबुन से हाथ धोने की हुई थी, यहाँ तो लोग काम धंधे से हाथ धो बैठे, सत्यानाश हो तेरा कोरोना। तो लोग कमेंट कर रहे हैं और लगातार मैं फिर कह रहा हूँ कि अपहरण जो है वो लगातार UP में चरम सीमा पर है। और कुछ और इसी तरह की बड़ी खबरें मैं आपके इस बीच लेकर आता रहूँगा। इसलिए मैं कहता हूँ कि social media Bahujan media, social media ही सच्चा मीडिया है। और SOCIAL MEDIA पर लगातार बने रहिए, ट्विटर ट्रेंड कराइए, अपने मुद्दों पर अपनी राय रखिए, टीवी अखबार से दूर रहिए अगर आप S C, S T, O B C और माइनॉरिटी है, क्योंकि वहाँ आपके लिए कुछ नहीं, वहाँ सिर्फ हिंदू मुस्लिम होता है या कांग्रेस बीजेपी होता है।
तो मैं फिर कह रहा हूँ, SOCIAL MEDIA ही सच्चा मीडिया है, BAHUJAN MEDIA है। शुक्रिया।
NATIONAL DASTAK की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।